नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन के ऊपर कुछ ज़रूरी प्रश्नों का हल करें। और सबसे पहला प्रश्न जो हमारे पास है वो है, एक ठोस धातु गोला जिसका व्यास 21 सेंटीमीटर है, उसे पिघलाकर कुछ छोटे शंकु बनाए गए। तो आपके पास क्या था? एक ठोस गोला था और उसका हमें व्यास दिया गया है, यानी उसका डायमीटर हमें गिवन है, और उसको पिघला करके कुछ छोटे शंकु बनाए गए। छोटे शंकु मतलब छोटे छोटे कोन बनाए गए और सारे कोन एक ही जैसे हैं। यदि प्रत्येक शंकु का बेस व्यास, यानी बेस जो डायमीटर है वो हमें गिवन है, तो हमसे पूछा गया है, और ऊंचाई भी बता दी गई है, तो हमसे ये पूछा गया है कि हमें ये बताना है कि कितने शंकु बने। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का हमको जो कंडीशन है वो दिया गया है कि यहाँ पे एक बड़ा गोला था और उसको पिघला करके हमने खूब सारे शंकु बनाए और हमें अभी ये नहीं पता कि कितने शंकु यहाँ पे बन रहे हैं। जो हमारे पास गोला है उसका हमको व्यास दिया गया है और जो हमारे पास यहाँ पे शंकु है उसका भी हमें बेस व्यास दिया गया है 3.5 सेंटीमीटर और उसकी ऊंचाई हमें 3 सेंटीमीटर दी गई है। प्रश्न में ये पूछा गया है कि यहाँ पे ये कितने शंकु बन रहे हैं। तो चलिए आइए फिर से हम अपना वही बेसिक कॉन्सेप्ट लगाएँगे कि रूपांतरण से पहले की जो आयतन है वही रूपांतरण के बाद की आयतन हो। तो यहाँ पे मैंने ये बात लिख ली कि जो मेरे पास रूपांतरण के पहले का गोला था उसकी आयतन सारे शंकु की आयतन के फल के बराबर होगी और जो गोला है उसकी आयतन के लिए हमारे पास सूत्र है चार बटे तीन पाई आर क्यूब और यहाँ पे हम आर की जगह पे लिख देंगे इक्कीस बटे दो, क्योंकि जो इक्कीस था वो हमारे पास व्यास था, तो अगर हमें त्रिज्या निकालनी है तो इक्कीस बटे दो करना पड़ेगा और यहाँ पे क्यूब है। और अगर हम सारे शंकुओं की बात करें और ये कह लें कि यहाँ पे एन शंकु बन रहे हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि एन को अगर हम गुणनफल कर लें एक शंकु की आयतन से तो हमें सारे शंकुओं की आयतन मिल जाएगी, और अगर एक शंकु की बात करें तो उसकी आयतन के लिए हमारे पास सूत्र होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, जहाँ पे आर जो है वो त्रिज्या है और इस बार फिर हमें त्रिज्या के लिए व्यास में दो से भाग देना पड़ेगा और ऊंचाई हमें सरल तरीके से तीन सेंटीमीटर दी है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, गोले की जो आयतन थी उसको बराबर कर दिया सारे शंकुओं के आयतन के योगफल के बराबर। क्योंकि सारे शंकु जो हैं वो एकदम समान हैं, एकदम एक जैसे हैं, इसलिए अगर मैं ये निकाल लूँ कि एक शंकु की आयतन कितनी है और उसको नंबर ऑफ़
जो यहाँ पे शंकु हैं।
मल्टीप्लाई कर दूँ तो मुझे यहाँ पे सारे शंकुओं की कुल आयतन का योगफल मिल जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि दोनों ही तरफ़ मुझे पाई पाई मिल रहा है तो अगर मैं पूरे समीकरण को पाई से भाग दे दूँ तो दोनों तरफ़ ये पाई जो है वो कैंसिल हो जाएगा। आप ये भी देख सकते हैं कि मुझे दोनों तरफ़ तीन भाग में मिल रहा है, हर में मिल रहा है। तो अगर मैं तीन को दोनों ही तरफ़ समीकरण में गुणनफल कर दूँ तो ये तीन भी जो है वो हटा। तो अब मेरे पास क्या बचा? चार के साथ में गुणनफल इक्कीस इक्कीस और इक्कीस, क्योंकि यहाँ पे त्रिघात था और ये आ जाएगा हर में दो गुना दो। और अगर हम दाईं तरफ़ बात करें तो हमारे पास n है और साथ में हमें मिल रहा है तीन पॉइंट पांच और तीन पॉइंट पांच का स्क्वायर और यहाँ पे हर में हमें फिर से दो और दो मिल रहा है और एक तीन यहाँ पे और मौजूद था। तो अब हमें ये देखना है कि अगर हम इसका ये दशमलव हटा दें तो हमें एक दस मिल जाएगा और फिर से अगर हम ये दशमलव हटा दें तो हमें एक और शून्य मिल जाएगा या फिर कह लें कि हर में दस मिल जाएगा। अब हमें क्योंकि यहाँ पे इसका मान निकालना है तो हमें इन सारी ही संख्याओं को यहाँ से हटाना पड़ेगा। तो आइए देखते हैं वो हम कैसे कर सकते हैं। तो इस तरफ़ अगर हम हल करने का प्रयास करें तो हमारे पास पैंतीस है और अगर हम इसको पांच से भाग दे दें तो सात होगा और इसको अगर हम पांच से भाग दे दें तो दो होगा, इसको अगर हम पांच से भाग दे दें तो सात होगा, इसको अगर हम भाग दे दें पांच से तो ये दो होगा। और अगर हम दोनों ही तरफ़ जो है सोलह से गुना कर दें, मतलब पूरे समीकरण में अगर हम सोलह से गुना कर दें तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारे पास हर में ये दो आ रहे थे ये कैंसिल हो जाएंगे। और इसी प्रकार से अगर हम दोनों तरफ जो है वो तीन से गुणनफल ले लें तो हमारे पास ये जो तीन है ये भी हट गया। तो और यहाँ पे हमारे पास दो सात बचे जो कि हमारे पास न्यूमरेटर में थे। तो अगर हम पूरे ही समीकरण को सात गुना सात से भाग दे दें तो हमारे पास ये जो यहाँ पे दो सात हैं ये भी कैंसिल हो जाएंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि दाईं ओर सिर्फ मेरे पास n बचा और बाईं ओर मेरे पास ये कुछ पद बचे जो जिनमें सिर्फ अंक हैं। तो आइए इसको हम हल कर लेते हैं। तो सात एकम सात, सात तिया इक्कीस, फिर सात एकम सात, सात तिया इक्कीस, थ्री और ये थ्री कैंसिल हो गया, फिर दो दूनी चार और फिर यहाँ पे ये दो और ये आठ। तो मेरे पास यहाँ पे ऊपर क्या बचा है? एक तो तीन बचा है और एक मेरे पास इक्कीस बची है संख्या और एक मेरे पास संख्या बची है आठ और मेरे पास हर में कोई भी संख्या नहीं बची है तो यही मेरे पास एन आ जाएगा। और आइए एक बार इसको हल कर लेते हैं। तो 21 को अगर हम तीन से गुणनफल करेंगे तो तिरसठ आएगा और तिरसठ को अगर हम आठ से गुणनफल करेंगे तो आठ तीन चौबीस का चार हासिल लगा दो, आठ छंग अड़तालीस और दो पचास। तो हमारे पास जो ये शंकु हैं उनकी हमें संख्या पता चल गई कितनी होगी, पाँच सौ चार। तो आपने देखा कि अगर हम एक बड़े गोले को पिघला करके छोटे छोटे शंकु बनाएँगे तो इस दिए गए नाप के शंकु 504 बनेंगे, अगर जो हमारे पास गोला है उसका व्यास हमको 21 सेंटीमीटर गिवन है। चलिए आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। और अगले प्रश्न में हमें ये कहा गया है, आंतरिक व्यास दो सेंटीमीटर के एक बेलन आकार पाइप के माध्यम से पानी बह रहा है और 0.7 मीटर पर सेकंड की दर से एक 40 सेंटीमीटर के आधार बेस त्रिज्या के बेलनाकार टैंक को भर रहा है। आधे घंटे में पानी का स्तर कितना बढ़ जाएगा? तो यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके की कंडीशन गिवन है कि हमारे पास एक पाइप है जो कि बेलन आकार है और इससे पानी जा रहा है और भर रहा है एक बेलन आकार काफी बड़े से टैंक में या फिर कह लें टंकी में। और यहाँ पे जो हमें पाइप है उसके भी जो हमारे पास व्यास है वो गिवन है। तो यहाँ पे जो हमारे पास ये बेलन है इसका व्यास हमें दो सेंटीमीटर गिवन है और जो हमारे पास ये टंकी है इसका जो हमारे पास बेस का त्रिज्या गिवन है, तो यहाँ पे हमें रेडियस ही गिवन है और वो हमें गिवन है चालीस सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं चालीस सेंटीमीटर जो कि हमारे पास आधार की त्रिज्या है। ये पूछा गया है कि आधे घंटे में इसमें पानी का स्तर कितना हो जाएगा। तो जब हम पानी यहाँ पे भर रहे हैं तो मानी हुई बात है कि पानी का स्तर बढ़ता जाएगा और कह रहे हैं कि आधे घंटे में यहाँ पे कितना पानी आएगा। तो पहले हम ये जान लेते हैं कि आधे घंटे में पाइप द्वारा पाइप द्वारा कितना पानी आएगा। तो जितना भी पानी आधे घंटे में पाइप द्वारा आएगा वही आधे घंटे में यहाँ पे आएगा, इकट्ठा होगा। और जब हमें वो पता चल जाएगा तो हम उसकी मदद से यहाँ पे उतने पानी के लिए देख लेंगे कि कितना स्तर बन रहा है। मगर पहला चरण ये है कि हम ये पाएं कि आधे घंटे में पाइप द्वारा कितना पानी आएगा। अब यहाँ पे ये कह रहे हैं कि अगर हम एक सेकंड में देखें तो ये जो पाइप है उसका 0.7 मीटर का जितना भी वॉल्यूम होगा, मतलब यहाँ पे जितनी भी आयतन होगी इतन, इस बेलनाकार पाइप की जो कि 0.7 मीटर के लेंथ से ऑक्यूपाई होगी, लंबाई से ऑक्यूपाई होगी, उतना पानी एक सेकंड में ये बहा देता है। तो अगर हम आधे घंटे की बात कर रहे हैं तो हम ये कह सकते हैं कि एक सेकंड में जितना पानी बहेगा, अगर हम उसका कितना गुना ले लें तो आधे घंटे में कितने सेकंड होते हैं? आधे घंटे में तीस मिनट होते हैं और हर मिनट में साठ सेकंड होते हैं। तो अगर हम एक सेकंड में जितना भी पानी बह रहा है उसका तीस और साठ से गुणनफल कर लें तो हमें पता चल जाएगा कि आधे घंटे में पाइप द्वारा कितना पानी बहेगा। और एक सेकंड में जितना भी पानी बहेगा वो भी जो है वो इस बेलन आकार पाइप से ही बह रहा है। तो बेलन आकार पाइप के लिए हमें अगर आयतन निकालनी है तो उसका formula pi r square h ही रहेगा। और सिर्फ हमें ये बात ध्यान देनी है कि जब एक सेकंड कह रहे हैं तो हमारे पास जो यहाँ पे ये दी गई ऊंचाई है या यहाँ पे कह लें लंबाई है इस पाइप की, वो 0.7 मीटर हो जाएगी। तो पाई की वैल्यू है 22 बाई सेवन और यहाँ पे जो त्रिज्या है वो हमारे पास हो जाएगा एक सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ पे व्यास दो सेंटीमीटर गिवन था। और जो लंबाई है पाइप की जिसके थ्रू पानी आ रहा है, जिसके द्वारा पानी आ रहा है, तो वो एक सेकंड में है पॉइंट सेवन मीटर। तो पॉइंट सेवन और मीटर को हमें सेंटीमीटर में चेंज करना है तो इसको भी हम हंड्रेड से या सौ से कह लेंगे गुणनफल कर लेंगे और इस तरीके से हमें एक सेकंड में बहने वाले पानी की आयतन पता चल गई। और क्योंकि हमें आधे घंटे के लिए निकालना है तो इसको हम तीस और साठ से गुणनफल कर देंगे। तो ये काफी जरूरी चरण है इस प्रश्न का। मैं फिर से आपको समझा देती हूँ कि आपको यहाँ पे जो दर दी गई है, जिसके जिस दर से पानी यहाँ पे बह रहा है वो बहुत जरूरी है और उसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि इतना जो पाइप का हिस्सा है वो एक सेकंड में पानी से भर जाता है और उतना पानी जो है वो बह जाता है। तो अगर हम ये निकालना चाहें कि एक सेकंड में जितना पानी बह रहा है उसकी आयतन कितनी है, तो हम जो फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे वो तो बेलन आकार के लिए ही होगा, मगर उसमें जो हमारे पास हाइट है वो हो जाएगी 0.7 मीटर। और क्योंकि ये मीटर में गिवन थी इसलिए मैंने 0.7 को 100 से मल्टीप्लाई कर लिया सेंटीमीटर में बदलने के लिए, क्योंकि बाकी सारी ही जो माप है यहाँ पे, नाप है यहाँ पे, वो सेंटीमीटर में दिए गए हैं। अब यही जो पानी है वो आधे घंटे में इस पाइप में जा रहा है, तो हम ये कह सकते हैं कि ये वाला ही जो भी वैल्यू हमारे पास आएगी वो बराबर हो जाएगी किसके, जितना पानी, जितना, जितना पानी बड़ टंकी में इकट्ठा हो रहा है। तो जो पानी पाइप से आधे घंटे में बहा वही पानी टंकी में आधे घंटे में आया। और अगर हम ये कह लें कि आधे घंटे में इस टंकी में का स्तर जो है वो एच हो गया, तो हम ये कह सकते हैं कि आधे घंटे में यहाँ पे जो पानी आया उसका जो आय वो हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच.
और यहाँ पे अच्छी बात यह है कि हमको टंकी के लिए जो त्रिज्या है वो पहले से ही दी गई है और वो कितनी हो गई? 40 सेंटीमीटर। तो 40 और गुना 40 कर लेंगे उसका वर्ग निकालने के लिए और यहाँ पे हमें जो है उसकी हाइट भी निकालनी है। तो आइए चलिए हम इस समीकरण को एक ही पंक्ति में लिख के हल करने का प्रयास करें। तो जो हमारे पास समीकरण है वो क्या हो जाएगा? तो समीकरण के अनुसार हमारे पास यहाँ पे है बाईस बटे सात इंटू एक इंटू शून्य दशमलव सात गुना सौ गुना तीस गुना साठ और ये बराबर हो गया पाई, जिसको हम फिर से बाईस बटे सात लिख सकते हैं, और ये हो गया चालीस गुना चालीस गुना एच। तो चलिए आइए देखते हैं कि इसमें h का मान क्या आएगा। तो दोनों तरफ़ ही हम देख सकते हैं कि बाईस बटे सात और बाईस बटे सात है तो अगर हम पूरा समीकरण को बाईस बटे सात और बाईस बटे सात से भाग दे देंगे तो ये हट जाएगा। और हम देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर हम दोनों तरफ़ सौ से भाग दे दें तो ये सौ यहाँ पे हट गया और यहाँ पे अगर हम सौ से भाग देंगे तो ये दोनों शून्य जो हमें चालीस के साथ में मिल रहे हैं वो हट जाएँगे। और क्योंकि हम h का मान निकालना चाहते हैं तो आइए दोनों तरफ़ ऐसा करते हैं कि 16 से भाग दे देते हैं और इससे ये होगा कि हमारे पास दाईं तरफ़ सिर्फ़ h बच जाएगा, जिसका मान हम इन अंकों को हल करके निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो बचा वो है शून्य दशमलव सात और तीस और यहाँ पे आया साठ और हमारे पास हर में आ रहा है सोलह। तो ये अगर हमने दशमलव हटाया तो एक और शून्य यहाँ पे बढ़ जाएगा और अब हम इसको हल कर लेते हैं। तो अगर हम चार से हल करेंगे तो चार चौको सोलह और यहाँ पे हमें पंद्रह मिल जाएगा। और अगर हम फिर इसको दो से हल कर लें तो यहाँ पे हमें पंद्रह मिल जाएगा। और अगर हम इसको पाँच से हल कर लें तो यहाँ पे हमें दो मिल जाएगा। और अगर हम पंद्रह को पाँच से भाग करेंगे तो हमें तीन मिल जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पे जो ये ऊंचाई है वो आ गई सात गुना पंद्रह गुना तीन और इसको चार से भाग देना है। तो चलिए आइए इसे हल कर लेते हैं। यहाँ पे पंद्रह और सात का अगर हम गुणनफल देखेंगे तो 105 और इसको फिर से तीन से गुणनफल करना है तो ये हमारे पास आ गया 315 और इसको हमें भाग देना है चार से। तो ये हमारे पास आ जाएगा अठहत्तर दशमलव सात पाँच और ये सेंटीमीटर में। तो आप अगर आधे घंटे तक इस पाइप से इस टंकी में पानी भरते रहेंगे तो आधे घंटे बाद आप देख सकते हैं कि इस टंकी में पानी की ऊंचाई कितनी हो जाएगी, अठहत्तर पॉइंट सात पाँच सेंटीमीटर। इस प्रश्न में सबसे जो जटिल कार्य था, वो था ये समझना कि ये जो हमें दर दी गई है, इसका प्रयोग हम प्रश्न में कैसे करेंगे। अगर आपको एक बार ये अच्छे से समझ में आ गई तो ये प्रश्न बिल्कुल भी कठिन नहीं रह जाएगा। चलिए आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं जो कि इसी विषय पर आधारित है। व्यास सात मीटर वाला बीस मीटर गहरा एक कुआँ खोदा जाता है और खोदने से निकाली गई मिट्टी को समान रूप से फैलाकर बाईस बटे चौदह मीटर वाले एक चबूतरे बनाया गया है। इस चबूतरे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो हमें ये बताया गया है कि कोई एक कुआँ था हमारे पास और इस कुएँ का जो आकार है वो बेलन आकार है, हम देख सकते हैं।
और इसमें से जो भी मिट्टी निकली वो यहाँ पे फैला करके चबूतरा बना दिया गया। तो हमें यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट यूज करना पड़ेगा कि जो भी हमारे पास मिट्टी निकली उसकी जो भी आयतन होगी वो इस चबूतरे की आयतन के बराबर हो जाएगी। तो क्योंकि यहाँ पे जो आकार है वो बेलन आकार है, इसलिए यहाँ पे जो आयतन है वो पाई आर स्क्वायर एच होगी। और क्योंकि यहाँ पे जो आकार है वो एक हम देख सकते हैं कि घनाभ है, तो उसकी आयतन हो जाएगी चौड़ाई, लंबाई और ऊंचाई का गुणनफल। तो चलिए आइए यहाँ पे मान रख देते हैं और अगर हम पाई का मान रखेंगे तो बाईस बटे सात हो जाएगा। और यहाँ पे हमारे पास जो त्रिज्या है, आधार की त्रिज्या, वो कितनी आ जाएगी, व्यास की आधी, क्योंकि व्यास सात गिवन है तो त्रिज्या हो जाएगी सात बटे दो। और क्योंकि इसका स्क्वायर लेना है तो हमें इसको दो बार गुणनफल में यहाँ पे रखना पड़ेगा। ऊंचाई हमको दी गई है बीस और इसको हम बराबर कर लेते हैं इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के गुणनफल के बराबर। तो बाईस गुना चौदह गुना एच। अब आपको क्या करना है, बस इसको हल करके एच का मान निकालना है। तो ऐसा करते हैं कि दोनों तरफ हम 22 से डिवाइड कर देते हैं और हम जब 22 से भाग देंगे तो यहाँ पे 22 हमारे पास हट जाएगा। इसी प्रकार क्योंकि हम h को अकेला करना चाह रहे हैं तो इसलिए हमने यहाँ पे दोनों तरफ 14 से भाग दे दिया। तो हमारे पास क्या बचा, 22 गुना सात गुना सात गुना बीस, और इसको हम जो है भाग देंगे सात गुना दो गुना दो गुना बाईस गुना चौदह से, और जो भी यहाँ पे हमारे पास इसको हल करने के बाद संख्या आएगी वही मान हो जाएगी h की। तो चलिए आइए इसको हल कर लेते हैं। तो 22 और 22 यहाँ पर भी कैंसिल हो गया, ये सात और ये सात कैंसिल हो गया, ये सात और अगर हम चौदह को भी सात से भाग देंगे तो दो मिल जाएगा। फिर अगर हम यहाँ पे दो से भाग दें तो ये दस मिल जाएगा, फिर अगर हम इसको दो से भाग दें तो ये हमें कितना मिल जाएगा पाँच, और अगर हम इसको फिर से दो से भाग दें तो ये हमें मिल जाएगा ढाई। तो यहाँ पे हमें ये पता चला कि ये जो चबूतरा बनाया गया है इसकी ऊंचाई कितनी होगी, ढाई मीटर होगी। अगर यहाँ पे हम इस कुएं से निकली हुई मिट्टी को बराबर इस चबूतरा बनाने के लिए फैला देते हैं। तो काफी आसान प्रश्न था, सिर्फ हमको अपना बेसिक कॉन्सेप्ट याद रखना था कि आयतन जो भी होगी रूपांतरण के पहले की और बाद की बराबर है। और यहाँ पे किस चीज का रूपांतरण हुआ, मिट्टी का। जो मिट्टी यहाँ पे इस बेलन आकार कुएं में थी वही यहाँ पे चबूतरा बनाने के लिए इस्तेमाल कर ली गई। चलिए आइए एक और प्रश्न देख लें जो कि इन्हीं विषय पर आधारित है। एक खिलौना त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का है जो उसी त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है। इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई 15.5 सेंटीमीटर है। इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए।
तो यहाँ पे हमें ये बताया गया है कि एक खिलौना है और जो कि दो अलग अलग आकारों से जुड़ के बना है। तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं कि दो ठोसों का संयोजन हो रहा है और जो दो ठोस जिनका संयोजन हो रहा है वो एक तो है शंकु और एक है अर्धगोला। और आइए इसके अनुसार एक यहाँ पे आकार बना लें। तो कुछ इस तरीके का खिलौना होगा जहाँ पे हमारे पास एक शंकु है और शंकु जो है किसके ऊपर यहाँ पे बताया गया अध्यारोपित है एक अर्धगोले के ऊपर और अर्धगोला और जो शंकु है उन दोनों का ही त्रिज्या जो है वो समान है, ये भी बताया गया। और यहाँ पे जो पूर्ण ऊंचाई है इस खिलौने की वो पंद्रह दशमलव पांच सेंटीमीटर बताई गई। पूछा गया है कि इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल या टीएसए कह लें इसकी बात कर रहे हैं तो वो वो ही आप पृष्ठीय क्षेत्रफल योग करेंगे जो कि आप छू सकते हैं या फिर कह लें कि हमें बाहर से दिख रहा है। वो सारे पृष्ठीय क्षेत्रफल जो कि यहाँ पे छुप गए हैं उनको हम नहीं देखेंगे, इसीलिए यहाँ पे सिर्फ हम वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल लेंगे जो कि शंकु का होगा और इसको हम लिख लेते हैं सी एस ए किसका, शंकु का। और यहाँ पे हम और किसका ऐड करेंगे या योग करेंगे तो हम कह लें कि हम सी एस ए ही ऐड करेंगे अर्धगोले का, क्योंकि उसका भी जो समतल वाला पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो आप देख सकते हैं कि छुप गया है। तो दोनों के जो पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हैं वो हमने नहीं लिए, हमने सिर्फ उनके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल को ही योग किया। कारण यह है कि सिर्फ वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ही यहाँ पे जो है वो एक्सपोज्ड हैं जिनको हम टच कर सकते हैं, और जो ये वाला समतल पृष्ठीय क्षेत्रफल था वो दोनों का एक दूसरे में छिप गया है। तो अगर हम शंकु के वक्र क्षेत्र वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास जो सूत्र है वो होता है पाई आर एल। और अगर हम अर्धगोले के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं तो उसके लिए हमारे लिए पास फॉर्मूला होता है टू पाई आर स्क्वायर. क्योंकि यहाँ पे हमारे पास दोनों ही दिए गए जो आकार थे उनके त्रिज्या जो है वो एक ही है, इसलिए आर लिखा रहने देना भी गलत नहीं होगा। अब प्रश्न ये आता है कि ये जो हमारे पास एल है या फिर हम कह लें कि इस शंकु की तिर्यक ऊंचाई है वो हम कैसे निकालेंगे। तो जैसा कि हमें पता है कि तिर्यक ऊंचाई निकालने के लिए हम पाइथागोरस थ्योरम का यहाँ पे प्रयोग कर सकते हैं और सिर्फ और सिर्फ शंकु के लिए अगर हम देखें तो जो भी उसकी ऊंचाई होगी उसका वर्ग और जो भी उसके जो आधार है उसका त्रिज्या, उन दोनों का वर्ग और योगफल लेके अगर हम वर्गमूल लेंगे तो हमें यहाँ पे जो ये तिर्यक ऊंचाई है उसका मान पता चल जाएगा। तो चलिए आइए ये देख लेते हैं कि इस शंकु की सिर्फ ऊंचाई कितनी है। तो आप देख सकते हैं कि पूर्ण ऊंचाई हमको 15.5 सेंटीमीटर दी गई है, जिसमें आपके अर्ध गोले वाले हिस्से की भी ऊंचाई मिली हुई है। और अर्ध गोले वाले हिस्से की जो ऊंचाई है वो तो क्योंकि गोला है तो उसकी त्रिज्या के बराबर ही होगी, तो इसलिए हम वो हटा देते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास अगर हम सिर्फ इतने ही भाग की बात करें तो इसकी ऊंचाई हो जाएगी 12 सेंटीमीटर, क्योंकि पूर्ण थी 15.5 और उसमें से तीन दशमलव पाँच जो थी वो अर्धगोले की ऊंचाई थी। और क्योंकि त्रिज्या जो है वो समान ही है, चाहे हम गोले के लिए बात करें चाहे हम इस शंकु के आधार के लिए बात करें, तो वो है 3.5 और उसका हम वर्ग ले लेंगे। तो चलिए आइए इसको हल करने का प्रयास करें। तो यहाँ पे आ गया 12 का स्क्वायर और 3.5 का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो हमको मिल जाएगा बारह दशमलव दो पाँच। और आइए इन दोनों ही संख्याओं को अगर हम योग कर दें, 12 का वर्ग है 144 और ये है बारह दशमलव दो पाँच, और अगर हम इन्हें जोड़ देंगे तो हमें मिल जाएगा एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच। और अगर हम एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच का वर्गमूल निकालना चाह रहे हैं तो हम एक सौ छप्पन और यहाँ पे दो पाँच और दशमलव की जगह यहाँ पे हर में अगर हम दो शून्य जोड़ दें तो इसका भी वर्गमूल निकाल सकते हैं। और अगर हमें एक सौ छप्पन दो पाँच या हम कह लें पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस का जो वर्गमूल है वो निकालना है तो हम कौन सी विधि उपयोग कर लें? तो चलिए आइए हम भाग की विधि उपयोग कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम जोड़े बनाना शुरू करें तो सबसे पहले एक पच्चीस का जोड़ा, फिर छप्पन का जोड़ा और एक का जोड़ा। तो अगर एक को एक से हमने यहाँ पे गुणनफल किया तो एक आ गया, फिर हमने छप्पन ले लिया, यहाँ पे हमारे पास दो आ जाएगा और फिर से अगर हम यहाँ पे दो ले लें तो यहाँ पे ये चवालीस आ गया। और अगर हम यहाँ पे इसको घटा करके यहाँ पे शेषफल निकालेंगे तो बारह आ जाएगा, यहाँ पे संख्या दो चली गई और ये जो जोड़ा है पच्चीस आ जाएगा, यहाँ पे ये चौबीस हो गया। और यहाँ पे अगर हम पाँच ले लें तो दो सौ पैंतालीस का अगर हम पाँच से गुणनफल करेंगे तो बारह सौ पच्चीस ही आएगा, यहाँ पे ये बारह सौ पच्चीस आएगा। और अब हमें शेषफल शून्य मिल गया और इस प्रकार हमें जो यहाँ पे वर्गमूल है पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस का वो एक सौ पच्चीस मिल गया। और सौ का तो वर्गमूल हमें पता ही है दस होता है, तो इसलिए हमारे पास जो ये तिर्यक ऊंचाई है उसका मान आ जाएगा बारह दशमलव पाँच और वो भी सेंटीमीटर में होगा। तो क्योंकि अब मेरे पास यहाँ पे जितनी भी चीज़ें मुझे चाहिए थी उनका मान मुझे पता चल गया है, तो चलिए आइए यहाँ पे रख देते हैं। तो यहाँ पे पाई है बाईस बटे सात, आर है तीन दशमलव पाँच, एल है बारह दशमलव पाँच और यहाँ पे फिर दो के साथ में पाई है बाईस बटे सात और फिर यहाँ पे आर है तीन दशमलव पाँच और तीन दशमलव पाँच। तो थोड़ा सा इसको सही से करने के लिए आइए यहाँ पे एक रेखा खींच लेते हैं। तो चलिए आइए इसका आगे हम हल करें। तो यहाँ पे मैं जो निकाल रही हूँ वो है टी एस ए, और अगर हम लोग यहाँ पे बाईस बटे सात और तीन पॉइंट पाँच उभयनिष्ठ निकाल लें तो हमारे पास बारह दशमलव पाँच बचेगा, यहाँ पे दो बचेगा और एक तीन दशमलव सात पाँच भी बच जाएगा। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं और इसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं। तो हमारे पास आ गया बाईस बटे सात और तीन दशमलव पाँच को हम पैंतीस बटे दस लिख लें, सात एकम सात, सात पाँच पाँच एक दो दो एक और ये ग्यारह। और चलिए आइए इसके अंदर देखते हैं हमारे पास क्या बचा। तो ये हर हमारे पास दस हो गया और एक सौ पैंतीस और सत्तर को अगर हम जोड़ देंगे तो एक सौ पंचानवे आ जाएगा।
तो हमारे पास बचा ग्यारह गुना एक सौ पंचानवे बटे दस। तो चलिए आइए इसको हम एक बार गुणनफल कर लें तो एक सौ पंचानवे और एक सौ पंचानवे ही आएगा अगर हम उसका ग्यारह से करेंगे और इसका योगफल ले लेते हैं तो पाँच, चार, दो, एक, चार, पाँच और ये हो गया दो सौ चौदह दशमलव पाँच। और क्योंकि हम यहाँ पे क्षेत्रफल की बात कर रहे थे तो इसकी भी इकाई होगी सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस तरह से हमने इस प्रश्न का हल निकाल लिया, जिसमें हमें इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना था। ध्यान रखने वाली बात क्या है कि जो यहाँ पे क्षेत्र इन दोनों के संयोग से जुड़ गया था, उसको हमें नहीं ध्यान रखना था, क्योंकि ये वो क्षेत्रफल है जो कि छुप चुका है। और हम जब क्षेत्रफल की बात करते हैं तो सिर्फ़ हम उन्हीं क्षेत्रफलों का योग करते हैं जो कि हम छू सकते हैं या फिर जो हम देख सकते हैं बाहर से। मुझे आशा है कि मैंने यहाँ पे आपको जो भी प्रश्न बताए वो आपको अच्छे से समझ आए होंगे।